नमस्कार, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Sudesh choudhary और आज हम करने जा रहे हैं हमारी व्याकरण का एक विषय जो है लेखन कौशल। और लेखन कौशल के अंतर्गत हमारे बहुत सारे विषय आते हैं, लेकिन आज हम जो विषय करने जा रहे हैं वो है हमारा अपठित गद्यांश और अपठित पद्यांश। हम देखेंगे कि अपठित गद्यांश और अपठित पद्यांश में किन किन बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। साथ ही साथ हम आज सार किस प्रकार से लिखते हैं यह भी सीखेंगे। तो चलिए,
आज हम अपने व्याकरण के जो का जो विषय है जिसमें लेखन कौशल हम सीखेंगे, तो उसमें है सबसे पहला विषय हमारा अपठित गद्यांश। अपठित गद्यांश एक ऐसी विधा है जिसे आप सीख सीखते हैं तो आपका जो मस्तिष्क है वो काफ़ी तेज होता है। मतलब आपके एक जो ऐसा विषय है जो आप अपने आप बिना किसी सहायता के करने की कोशिश करते हैं। तो उसे जैसे कि नाम से ही पता है, इंग्लिश में आप बोलते हो अनसीन पैसेज और अपठित गद्यांश जिसे आपने कभी पढ़ा हुआ नहीं होता, और उसी गद्यांश में, उसी एक गद्य के अंश में आपको आ, कुछ प्रश्न दे दिए जाते हैं और उसी जो गद्य का जो अंश मिला है आपको उसी में से आपको प्रश्न के उत्तर है वो ढूँढने होते हैं। तो ये आपकी तर्क शक्ति पर निर्भर करता है, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कितनी जल्दी और कितनी आसानी से उनके जो है उत्तर ढूंढ लेते हैं। तो देखिए, गद्य में एक ऐसे अंश जिन्हें पहले नहीं पढ़ा गया हो, अपठित गद्यांश कहे जाते हैं। इनके अभ्यास से विद्यार्थी के अर्थ ग्रहण की क्षमता का विकास होता है, साथ ही व्याकरण संबंधी ज्ञान में भी वृद्धि होती है। अब व्याकरण संबंधी ज्ञान में कैसे वृद्धि होती है कि आपको जो उत्तर है वो तो आप ढूंढ लेते हैं, गद्य के जो अंश आपको मिला है उस अंश में से आप उत्तर तो ढूंढ लेते हैं, लेकिन उसको जैसा का तैसा ना लिखकर उसे अपनी भाषा और शुद्ध भाषा, अच्छी भाषा में उसका आप उत्तर बनाते हैं। तो ये आपको बहुत ज़्यादा रचनात्मक बनाता है। जो लेखन कौशल होता है वो बच्चे को सदैव रचनात्मक बनाता है, सर्जनात्मक बनाता है, कुछ नया करने की कोशिश करता है जब बच्चा, और वो भी अपने आप बिना किसी सहायता के। अब देखिए, जो अपठित गद्यांश है उससे उसमें किन किन बातों का ध्यान हमें रखना चाहिए, हम उसी पर चर्चा करते हैं। अपने शब्दों के उत्तर लिखने का प्रयास करें। आपको पता है कि आपको जो अपठित है आपने पढ़ा नहीं हुआ है, जो गद्य का जो अंश आपको मिला हुआ वो आपने पढ़ा नहीं है, तो आप अपने जो उत्तर है जो आपको गद्य के अंश में मिल जाते हैं, यानी पैराग्राफ में मिल जाते हैं, तो उन उत्तर को आप अपने उन उत्तर को अपने शब्दों में लिखने की कोशिश कीजिए। ऐसा नहीं कि जैसा लाइन, जैसी लाइन हमें गद्य के अंश में मिली है हमने ठीक उठाई और उसको वहीं पर आ, उत्तर के रूप में उसको आ, वो प्रश्न के साथ लिख दिया। नहीं, उसमें थोड़ा सा अपने शब्दों का मेल ज़रूर डालिए। उत्तर तो वही होगा जो आपको गद्य के अंश में मिलेगा, लेकिन उस उत्तर को ठीक तरीके से ज़रूर लिखना आना चाहिए आपको। जो वाक्य का जो आप निर्माण करोगे वो सही तरीके का होना चाहिए। अब है गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्नों के उत्तर को रेखांकित कीजिए। अब इसके देखिए यही नियम है कि आप पहले आपके पास जो गद्यांश आपको मिला है उसमें क्या करना है, आपको पढ़ना है। इसका सही नियम यही है कि आप पहले गद्यांश को पढ़ें, फिर प्रश्न को पढ़ें, फिर गद्यांश को दोबारा से पढ़ें और जहाँ-जहाँ आपको लग रहा है कि यहाँ प्रश्न के उत्तर हमें लगभग लगभग यहाँ मिल रहे हैं, उनको क्या कर लीजिए, आप रेखांकित कर दीजिए, यानी कि अंडरलाइन कर लीजिए उन लाइनों को। ठीक है। अब आ, फिर से आप प्रश्न पढ़िए और जो रेखांकित आपने जो की है, जो वाक्य रेखांकित किए हैं, जो लाइनें आपने रेखांकित की हैं, तो उनको ठीक से दोबारा उनके साथ जो प्रश्न है उनके उत्तर को ढूंढने की उसमें कोशिश कीजिए। अगर मिल रहा है तो सही है, और उसको फिर अपने शब्दों में एक सुदृढ़ रूप में बनाकर उसको लिखिए। और उत्तर संक्षिप्त और गद्यांश पर आधारित होने चाहिए। अब देखिए, हम मैंने बार बार कह रही हूँ कि उसे अपने शब्दों में बनाकर लिखिए, तो मैंने पहले भी आपको बताया कि शब्दों में ज़रूर बनाकर लिखेंगे, लेकिन जो उत्तर होंगे वो गद्यांश में जो दिया हुआ होगा उसी पर आधारित होंगे, ना कि आप अपनी तरफ से कोई भी उत्तर बनाकर उसका प्रश्न का उत्तर आप दे दोगे। नहीं, आपको उत्तर जो देना है वो गद्यांश में जो उत्तर दिया हुआ है जो उसी को ही आप क्या करोगे, संक्षिप्त यानी छोटे रूप में उसको साफ और स्पष्ट रूप में वाक्यों में, सुदृढ़ वाक्य में उसको लिखोगे। यदि शीर्षक पूछा जाए तो शीर्षक कम से कम शब्दों में होना चाहिए। ये बहुत ही ज़रूरी विषय है। बच्चे अक्सर क्या करते हैं कि जो भी हमें जो पाठ है उससे जो शिक्षा मिलती है उसको शीर्षक के रूप में लिख देते हैं। नहीं, शीर्षक होता है बहुत छोटा, बहुत छोटा, जितना छोटा होगा शीर्षक उतना ही अच्छा आकर्षक लगेगा। ठीक है, उसमें अब शीर्षक जो है उसको जानने के लिए हमें क्या करना चाहिए, हम जो अपठित गद्यांश है उसको हम पढ़ेंगे। कोई भी गद्यांश है वो एक ही विषय पर आधारित होता है।
उसके अंदर बहुत सारे विषय नहीं होते। ऐसा नहीं है कि ये पहली लाइन में वो खेल के विषय में बता रहा है, दूसरी लाइन में वो व्यायाम के विषय में बता रहा है, तीसरी लाइन में वो शिक्षा के विषय में बता रहा है। नहीं, अगर इन सब के विषय में भी बता रहा है तो वो विषय संबंधित उसी से ही होगा। किससे? यानी कि एक ही विषय से संबंधित हो सकते हैं जो बाकी बाकी के जो विषय हैं। लेकिन जो विषय जिस विषय पर आधारित है, पूरे गद्यांश को जब आप पढ़ते हैं तो आपको समझ में आएगा कि एक ही बार के, एक ही जो विषय है उसके बारे में बार-बार बताया जा रहा है कि इससे ऐसे हो जाएगा, इससे ऐसे हो जाएगा, इससे ऐसे हो जाएगा, तो आपको अपने आप पता लग जाएगा कि ये विषय इस पर मूल है और कहीं ना कहीं हो आपको गद्यांश में ही उसका शीर्षक मिल जाएगा या फिर आप खुद भी उसका शीर्षक बनाकर लिख सकते हैं। शीर्षक पे आपको कोई पाबंदी नहीं है कि आपको गद्यांश से ही उठाकर लिखना है, नहीं, शीर्षक आप अपना खुद का बनाकर लिख सकते हैं, लेकिन गद्यांश पर आधारित होना आवश्यक है। यानी कि शीर्षक उसी विषय पर होना चाहिए जिस विषय से संबंधित आपका गद्यांश आपको मिला है। तो सिर्फ यही बातें ध्यान रखनी है। पहला गद्यांश हमें ध्यान से पढ़ना है, दूसरा आ, फिर हमें प्रश्न ध्यान से पढ़ने हैं, फिर गद्यांश हमें दोबारा से ध्यान से पढ़ना है और जहाँ जहाँ प्रश्नों के उत्तर हमें लग रहा है कि यहाँ मिल रहे हैं उन वाक्यों को रेखांकित करना है और रेखांकित करने के बाद दोबारा से प्रश्न पढ़ना है और प्रश्न को जो रेखांकित किए गए वाक्य हैं उनको दोबारा से उनके साथ मिलान करना है, क्या ये उत्तर जो मैंने रेखांकित किए वो सही बैठते हैं। अगर वो सही है तो उन्हें आप अपने शब्दों में और संक्षिप्त रूप में, यानी एक छोटे से सुदृढ़ वाक्यों में उनका आंसर बनाकर आप उत्तर बनाकर आप लिख सकते हैं। दूसरा क्या करेंगे कि जो शीर्षक है वो गद्यांश से ही आता है, पहले भी बताया विषय से संबंधित गद्यांश होता है, एक ही विषय पर आधारित होता है। बहुत सारी बातें की जा सकती है उस विषय से संबंधित, लेकिन उस आ, बहुत सारे विषय को एक ही गद्यांश में कभी नहीं डाला जाता। तो जब आप गद्यांश पढ़ोगे तो आपको इस चीज़ का एहसास हो जाएगा कि ये कौन सा विषय है जिससे संबंधित सारी बातें बताई गई है और उससे संबंधित शीर्षक आप अपने शब्दों में अपने आप बनाकर लिख सकते हैं। अब हमारा जो अगला विषय है ये भी लेखन कौशल से संबंधित है, अपठित पद्यांश। हमने पहले किया था अपठित गद्यांश, गद का अंश, और ये है पद का अंश। गद कौन सा होता है? जो निबंध है, उपन्यास है, कहानी है, वो सारे गद्य विधा में आता है। और जो छंद है, गीत है, गजल है, जो भी कविता है, वो सारा पद का पद विषय में आता है, यानी वो एक पद होता है। तो अब हम कर रहे हैं पद का अंश, ठीक है, पद्यांश। तो इससे संबंधित कुछ ऐसे होता है ये। अब पहले तो ये जान लीजिए पद्यांश होता क्यों है। अगर पद्यांश आप करते हो तो उससे आपको क्या होता है कि नए नए हिंदी के शब्दों को सीखने का मौका मिलता है और आपकी जो अर्थ ग्रहण की क्षमता है, यानी आप स्वयं मान लो एक कोई हमारी पुस्तक में कोई कविता दी गई है, वो कविता आपको अध्यापक अध्यापिका करवा रहे हैं कक्षा में, कक्षा के अंतर्गत, तो वो क्या होता है कि आपको भाव बताया जा रहा है, एक एक शब्द का अर्थ बताया जा रहा है, आपने उसे अपने आप नहीं समझा है, लेकिन अपठित ये कहीं अलग से ही आपको दे दिया गया है, काव्यांश उठाकर, एक काव्य का अंश उठाकर दे दिया गया जिसे आपने पहले नहीं देखा है। अब आपको अपनी जो क्षमता है, आपके मस्तिष्क की जो क्षमता है, आपके समझने की जो क्षमता है, उस पर निर्भर होना है। आप उसके अनुसार ही अर्थ ग्रहण करेंगे। जो कविता का जो भी अंश आपको मिला है उसे आप पढ़ेंगे, उसका भाव समझे समझने की कोशिश करेंगे कि क्या इसका भाव क्या है, या फिर आप ये सोच लीजिए कि नए नए जो शब्द हैं उनके अर्थ भी आप ढूंढने की कोशिश करेंगे कि इसका ये अर्थ हो सकता है, ये अर्थ हो सकता है। तो इस तरह से आपके जो अ, समझने की क्षमता है, अपने आप को अ, अपने अनुसार कविता को जो समझने की क्षमता है, वो तर्क शक्ति आपकी बढ़ेगी, आपको भाषा का बहुत अच्छा ज्ञान होगा। अब हम देखते हैं कि जो अपठित पद्यांश है उससे मतलब किन किन बातों का हमें उसमें ध्यान रखना चाहिए। देखिए, पहला तो होता है जो हमने गद्यांश में किया था कि हमें पढ़ना है, पद्यांश को भी हमको दो तीन बार पढ़ना है, लेकिन गद्यांश को पढ़कर हमें उत्तर खोजने थे और पद्यांश को पढ़कर हमें क्या करना है, उनका अर्थ समझना है कि जब हम पद्यांश को पढ़ रहे हैं तो जो पद में जो भाव दिए गए हैं वो भाव, जो भाव है वो हमें समझ आने चाहिए। अगर कविता के भाव हमें समझ आ जाते हैं तो प्रश्नों के उत्तर हम आसानी से दे सकते हैं। और इसी प्रकार से हम क्या करेंगे कि पूछे हुए जो भी प्रश्न हैं उनको पढ़ेंगे, फिर जो भाव हमने समझा है उसके ऊपर रख कर देखेंगे कि ये इस प्रश्न के लिए ये भाव सही है, ये यहाँ पर ये भाव मिल रहा है जो प्रश्न हमसे पूछा गया है। और जो भाषा होगी वो क्या होगी, आपकी सरल और स्पष्ट होगी। ये नहीं कि आपने आपको पद्यांश में कहीं पर उत्तर दिख रहा है। कुछ बच्चे ऐसे करते हैं कि कोई पद हमने दिया, उसमें कहीं भी उत्तर दिख रहा है, उसको ऐसा का ऐसा उठाते हैं और ऐसा का ऐसा उत्तर में लिख देते हैं। नहीं, आपको उसका भाव लेना है, उन वाक्यों, उन लाइनों का क्या करना है, आपको भाव लेना है और उस भाव को उत्तर में लिखना है और अपनी सरल स्पष्ट भाषा में लिखना है। और शीर्षक पूछा जाए तो वही जो हमने गद्यांश में बताया था, पद्यांश में भी वही है कि अगर शीर्षक पूछा जाए तो आप जब पूरे पद को पढ़ेंगे, उसका भाव ग्रहण करेंगे कि ये इसका क्या भाव है, ये क्या बताना चाह रहा है, तो उसके ही अनुसार आप क्या करेंगे, उसी भाव पर आधारित एक शीर्षक, छोटा शीर्षक उस पद को दे सकते हैं अपने शब्दों में, अपनी तरफ से।
हमारे लेखन कौशल का जो विषय है सार लेखन। ये देखिए, लेखन कौशल जितना भी है वो आपको आपके विचारों, आपकी क्षमताओं को बढ़ाने के लिए, आपकी तर्क क्षमता को बढ़ाने के लिए, आपकी अर्थ ग्रहण की क्षमता को बढ़ाने के लिए होता है। तो आज हम जो लेखन कौशल जिस विषय पर बात करें वो है सार लेखन। अब पहले हम ये समझ लेते हैं कि सार जो सार लेखन है वो होता क्या है। सार लेखन होता है संक्षिप्तीकरण। संक्षिप्तीकरण होता है किसी भी विषय को छोटा कर कर बताना और उसका मूल भाव बताना, ठीक है। तो उसमें क्या करना है कि आपको विषय में विस्तार पैदा नहीं करना। विस्तार होता है उसको बढ़ा चढ़ा कर कहना, उसको छोटा रूप बनाना संक्षिप्तीकरण कहलाता है। और किसी भी जो गद्यांश होता है, अनुच्छेद होता है, कोई लेख होता है, कोई घटना होती है, कोई कहानी होती है, तो उसके जो मुख्य जो भाव होते हैं ना, उनके मुख्य भाव या विचारों को छोड़े बिना, मतलब जो आपको जो गद्यांश, जो अंश दिया गया है वो तो आपको पढ़ना है, लेकिन उसको पूर्ण रूप से नहीं लिखना। उसमें क्या करना है, सिर्फ उसके मूल जो भाव हैं वो ही आपको व्यक्त करने हैं, उसको सार लेखन कहते हैं। अब देखिए, एक एग्जाम्पल, एक उदाहरण देकर आपको समझाती हूँ कि मान लीजिए मैंने आपको कहा कि ऐसा मत करो, वैसा मत करो, आप अपना समय ख़राब मत करो, ये समय हमारा, इस समय को आप अच्छे से व्यवस्थित कर सकते हो, चाहो तो देखिए मैं भी अपना सुबह जल्दी उठ जाती हूँ, फिर मैं अपना काम कर लेती हूँ, फिर मैं अपने पढ़ाई के लिए अपना समय निकाल लेती हूँ, उस प्रकार से आप भी अपना समय निकाल सकते हैं। मैंने आपको बहुत सारी बात बताई, लेकिन आपको अब इसका आ, अपने किसी मित्र को बताना है कि आज जो हमारी अध्यापिका है उन्होंने हमें ये बात बताई है। अब आपको इतना विस्तार से बताने की ज़रूरत नहीं है कि उन्होंने ये कहा, फिर ये कहा, फिर ये कहा, नहीं। आप उन्हें ये कह सकते हैं कि हम अपने उन्होंने आज हमारी अध्यापिका ने बताया कि हम हम जो समय है उसको ठीक तरह से व्यवस्थित कर कर अपने काम को समय पर कर सकते हैं। ये इसका सार हो गया। आपने जो भाव मैंने आपको दिया दो मिनट बोलकर, वो भाव आपने सिर्फ ये लगा लीजिए तीस सेकंड में अपने मित्र को दे दिया, लेकिन कि, किस तरह से संक्षिप्त रूप में दिया। तो जो सार लेखन के जो नियम है, आज हम उन्हीं पे चर्चा करते हैं कि सार लेखन जो करते हैं उस समय किन किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। देखिए, सार लेखन में क्या होता है, हमें एक गद्यांश मिलता है, उसको पढ़ना होता है, और पढ़ना क्या होता है, उसे दो तीन बार पढ़ना होता है। अब दो तीन बार हमने गद्यांश को पढ़ा, उसमें किस विषय पर चर्चा की गई है वो मूल भाव हमें समझ आ जाएगा कि ये इस विषय पर चर्चा की गई है। मान लो पढ़ाई के विषय पर, समय को आ, समय का सदुपयोग, जितने भी कोई भी विषय है, शारीरिक गतिविधियाँ, खेल, कोई भी जो विषय है हमें उसके मूल भाव पता लग जाएगा कि ये इस विषय में ही बताना चाहता है हमें। अब क्या करते हैं हम, जो मुख्य मुख्य जो बातें होती हैं, जैसे कि मैंने अभी एक उदाहरण दिया था कि मैंने बहुत सारी बताई, लेकिन मुख्य बात तो उसमें एक ही थी कि अपना समय पर उठो और समय का सदुपयोग करना सीखो और अपना जो आपका जो काम है वो समय पर हो जाएगा। तो उसी बात को अब क्या करना, उसके मुख्य मुख्य जो वाक्य हैं उसको हम रेखांकित कर लेंगे, लाइन लगा लेंगे, उसके अंडरलाइन कर लेंगे। तो उसमें क्या होगा, सार लिखते समय हमें आसानी हो जाएगी, ध्यान रह जाएगा कि ये बात है, ये तो बहुत विशेष है और ये इस भाव का मूल आधार है, तो हमें ये तो लिखना ही लिखना है। अब आ, कहा गया कि भाई अनावश्यक प्रसंग या उदाहरण, देखिए एक बात है, कोई भी एक विषय है, मान लीजिए मैं आपको कहूँ कि जो व्यायाम है, व्यायाम करने से आपका जो शरीर से बीमारियाँ हट जाएंगी, ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा, बहुत सारा व्यायाम के विषय में हम बहुत कुछ बोल सकते हैं और उदाहरण भी दे सकती हूँ मैं कि देखिए उसने व्यायाम किया, वो इतना स्वस्थ हो गया, वो सुबह जल्दी उठता था, सुबह अपने सुबह की सैर सैर पे जाता था, आप ऐसा व्यायाम कर सकते हैं, आप वैसे व्यायाम कर सकते हैं। तो वो सारे उदाहरण क्या करने हैं, आपको नहीं बताने हैं। किसी भी प्रकार के उदाहरण, कोई मुहावरे, कोई ऐसा ही मतलब कोई आ, किस, आ, किसी विषय को से संबंधित अगर कोई घटना का जिक्र कर दे कोई भी व्यक्ति कि एक बार ऐसा हुआ था, तब मैंने देखा था कि वो इतना मोटा था, उसने व्यायाम किया और वो फिर बहुत पतला हो गया और उसके बीमारियां भी समाप्त हो गई। तो ऐसे जो विषय होते हैं उसको गद्यांश में तो जगह मिलती है, लेकिन सार लिखते समय ऐसे विषयों को अनदेखा किया जाता है। ऐसी जो अनावश्यक जो भी प्रसंग होते हैं, कोई उदाहरण होते हैं, मुहावरे होते हैं, उनको निकाल दिया जाता है। केवल और केवल जो मुख्य विषय है, यानी व्यायाम, व्यायाम से जो भी हमें फायदा है वही हम उस सार में लिखेंगे। अब सार का शीर्षक देना भी आवश्यक होता है, क्योंकि गद्यांश है, गद्यांश का शीर्षक हम देते हैं, तो सार का जो शीर्षक देना भी आवश्यक है, वो भी हम ऐसे ही है संक्षिप्त और छोटे रूप में लिखेंगे शीर्षक। जब हम सार जो गद्यांश है उसका मूल भाव समझ जाएंगे तो शीर्षक हमें अपने आप समझ आ जाएगा कि, कि ये किस विषय पर आधारित है। और सार हमेशा ही क्या होता है कि गद्यांश आपको दिया हुआ था, उसका तीसरा हिस्सा आपको लिखना होता है। यानी कि ऐसा नहीं कि अगर जो गद्यांश है वो आपको दस लाइनों में मिला है तो आपने सार पांच लाइनों का लिख दिया, नहीं, उसका तीसरा हिस्सा आपको उसमें से आ, सार में से लिखना है, सार के रूप में लिखना है, तब वो सार कहलाएगा। अगर उसने उसका आपने आधा हिस्सा भी लिख दिया तब भी वो सार नहीं कहला सकता, क्योंकि वो संक्षिप्त नहीं होगा।
और भाषा सरल और स्पष्ट होनी चाहिए। भाव सारे आपको गद्यांश से ही लेने हैं, लेकिन उसे आप लिख अपनी भाषा में लिख सकते हैं। जैसे कि मान लो कि मैं कह दूँ राम बहुत अच्छा लड़का है, वह सुबह रोज़ जल्दी उठता है, वह सुबह उठकर जल्दी उठकर व्यायाम करता है, अपने माता पिता को प्रणाम करता है, फिर वह पढ़ने बैठ जाता है। तो इतना लंबा कुछ बोला है, इसका आपको संक्षिप्त में बताना है कि राम बहुत अच्छा लड़का है, वह समय का सदुपयोग करना जानता है, इसीलिए उसका हर काम समय पर होता है और वह बहुत ही आज्ञाकारी है। अब हमने क्या किया, दो तीन लाइनों को जोड़कर एक ही लाइन बना दी, यानी कि उसे संक्षिप्त कर दिया, छोटा कर दिया, लेकिन भाव नहीं छूटा। भाव हमारा वही है जो हमने बढ़ चढ़कर विस्तार पूर्वक बताया, वो संक्षिप्त रूप में भी जो हमारा जो भाव है वो वही है। इसका एक अच्छा सा उदाहरण हमारे सामने ये होता है कि हम अक्सर देखते हैं कि जो रिपोर्टर होते हैं, इंग्लिश में जर्नलिस्ट कहते हैं, तो जो रिपोर्टर होते हैं वो क्या करते हैं, रिपोर्टर होते हैं वो क्या करते हैं, संवाददाता, संवाददाता बोल सकते हो। तो जो पत्रकारिता के लेखन का कार्य करते हैं, पत्रकारी लेखन का कार्य करते हैं, वो क्या करते हैं कि आ, किसी का भाषण उन्होंने सुना, किसी नेता का, अब उन्हें वो भाषण का आ, क्या करना है, मूल भाव निकालना है। अब हम हमेशा समाचार पत्र पढ़ते हैं तो उसमें लिखा होता है कि वहाँ पर हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उपस्थित थे, उन्होंने कहा कि अपने ए, हम अपने देश में इस तरह का विकास चाहते हैं। उन्होंने सिर्फ एक लाइन लिखी, लेकिन हमें ये पता लग गया कि उस दिन, उस समय जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने किस विषय में अपनी चर्चा की होगी, हमें मूल भाव पता लग गया। वही संक्षिप्त रूप होता है कि कम से कम शब्दों में आप अपनी ज़्यादा से ज़्यादा भावों की अभिव्यक्ति किस प्रकार से कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ आप लोगों को समझ आया होगा। और इस ये जो लेखन कौशल है, आप इसे जितना लिखने की कोशिश करोगे, जितना इसका बार बार दोहराव करोगे, उतना ही अच्छा इसे आप कर पाओगे। धन्यवाद।